नमस्कार दोस्तों, welcome back to YouTube channel. तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर जितनी भी क्वेरी है उसके आंसर भी इस वीडियो में देने वाले हैं। बिटकॉइन को भी देखेंगे और रशिया एंड यूक्रेन का प्रॉब्लम कहाँ तक पहुँचा है उसके बारे में भी बातचीत करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यहाँ पर देखो प्रॉब्लम बहुत खड़ी हो चुकी है। यहाँ पर देखो यूक्रेन के सैनिक मारे भी गए हैं, उनमें से देखो रूसी हमले में सात की मौत, नौ जख्मी, नौ लोग जख्मी हुए। यूक्रेन का दावा, मारे पचास रूसी सैनिक। तो देखो भाई यहाँ पर यूक्रेन का भी दावा किया गया है, आमने सामने सैनिक मरे हैं। नेक्स्ट यहाँ पर देखा जाए यूक्रेन के कीव में, यूक्रेन के कीव में उसका एयरपोर्ट पर भी भारी हमले की खबर है। तो एक बहुत बड़ी चिंता बढ़ाने वाला है, क्योंकि यहाँ पर कीव पर भी हमला हुआ और वो रशिया वाले कीव को भी ले जा सकते हैं, अपने कब्जे में ले जा सकते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, उसके बाद एक और अपडेट यहाँ पर आई है, कीव की तरफ रूसी सेना तेजी से बढ़ रही है। इसी बीच नाटो ने हवाले से बड़ी खबर सामने आ रही है। जानकारी के मुताबिक नाटो का कहना है कि 100 से ज्यादा लड़ाकू विमान हाई अलर्ट पर है। इसके अलावा 120 जंगी जहाज भी तैनात है। नाटो का कहना है कि जो भी जरूरी होगा हम करेंगे। तो देखो भाई, अब नाटो सपोर्ट कर रहा है अब यूक्रेन को, तो सीधी सी बात है बड़ा युद्ध भी हो सकता है। तो ध्यान रखो, अभी मार्केट में फंड डाल रहे हो, धीरे धीरे डालो, सीधा मत डालो। अभी आपको बुरा लग रहा होगा कि सागर भाई क्या क्या कह रहे हैं, तो देखो भाई ऐसा नहीं है, थोड़ा बहुत सोचो, क्योंकि मार्केट में कुछ भी हो सकता है, क्रिप्टो मार्केट है, समझ रहे हो, और सामने युद्ध है, युद्ध में भी कुछ भी हो सकता है। साथ ही साथ यहाँ पर एक और न्यूज अपडेट निकल के आ रहा है, यूक्रेन संकट पर पीएम मोदी करेंगे बैठक। तो देखो भाई, यूक्रेन में जो प्रॉब्लम आ रहा है, हमारे PM prime minister Modi ji एक बैठक करने वाले, उसमें क्या क्या निकल के आता है उसकी भी अपडेट हम नेक्स्ट वीडियो में देंगे। कंटिन्यू काम हो रहा है इस चैनल में, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, इतना बनता है, और लाइक भी ठोक दिया करें। मैं आपके लिए कर रहा हूँ, समझ लेना, आपको प्रॉफिट हुए ऐसा काम कर रहा हूँ, ऐसा नहीं कि लॉस में सेल कर दो, यहाँ हमें तो कोई फायदा है नहीं, आप समझ सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर देखें, कीव के अंदर यहाँ पर अपडेट ये दिया जा रहा है, कीव में पांच मिनट के अंदर सुनाई दी चार धमाकों की गूंज। तो देखो भाई, कीव में भी तड़ाके हुए हैं, तो ये भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर बिटकॉइन का प्राइस अभी चल रहा है thirty five thousand three hundred forty dollar. जैसे कि आज की वीक देखा था, वीक कहाँ तक गई थी, thirty four thousand three hundred twenty two dollar, तकरीबन 25 लाख रुपए के अराउंड अराउंड बिटकॉइन चला गया था। अभी चल रहा है 26 लाख से ऊपर। तो देखो भाई, यहाँ पर हम आईएनआर में भी देखते हैं और यूएसडीटी में भी देखते हैं। अब देखो भाई, एक नया लो भी बना सकता है, जैसे कि अभी युद्ध तो कंप्लीट हुआ नहीं और बड़ा कुछ हो गया तो समझ लो बिटकॉइन ए रेंज में फिर से घुस सकता है thirty two thousand nine hundred, मतलब 24 लाख रुपए के अराउंड अराउंड। तो मैंने कहा ही है कि देखो भाई, 24 लाख तो बिटकॉइन का आना ही है, ये युद्ध थोड़ा और चला तब की बात है, बट युद्ध कंप्लीट होगा वहाँ से ही बाउंस बैक मिलेगा, उसके पहले कहीं बाउंस बैक मिलने वाला नहीं है। अब आप लोगों को क्या करना है, मैंने कह दिया है, जिन जिन लोगों को लॉस हुआ है उसको होल्ड करना है। मेरे हिसाब से जो मैं सोच रहा हूँ मैं आपको बता रहा हूँ, फिर आप पर डिपेंडेड है। जिन जिन लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा लॉस हुआ है उसे होल्ड करना है, और उसके पास फंड है, मान लो किसको, किसी को लॉस हो गया फिफ्टी परसेंटेज का, जो भी इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, अब उसे क्या करना चाहिए, मैं यहाँ पर इस वीडियो से मैं बता देता हूँ।
अब इतना लॉस हुआ है, सेल करने से कोई फ़ायदा नहीं है। अब उससे ये करना है, फंड नया इन्वेस्टमेंट करना है, उसके पास है तब की बात है, नहीं है तो कोई बात नहीं, होल्ड रखना चाहिए। ये मार्केट बाउंस बैक भी लेगा, बट उसमें टाइम बहुत लगेगा। युद्ध कब तक चलेगा उसका कोई अंदाज़ा नहीं है, युद्ध कम कब कंप्लीट होगा उसका भी कोई अंदाज़ा नहीं है। जब युद्ध कंप्लीट होगा उसके बाद मार्केट बाउंस बैक ले सकता है और दूसरी कोई नेगेटिव अपडेट मार्केट में नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर आप पाँच छः महीने, सात महीने, बारह महीने या तो डेढ़ साल तक होल्ड करते हो तो आपका फंड रिकवरी भी होगा और प्रॉफिट भी होगा, उतना मैं आपको बता रहा हूँ। नेक्स्ट यहाँ पर देखो आपके पास पैसा है पाँच हज़ार रुपये मान लो आप डालना चाहते हो, जो भी इन्वेस्टमेंट किए पाँच हज़ार डालना चाहते हो तो करंट प्राइस पर पच्चीस सौ रुपये जितना डालना चाहिए। करंट प्राइस पर आपको पच्चीस सौ रुपये जितना डाल देना चाहिए। उसके बाद बीटीसी का आपको वेट करना है, चौबीस लाख रुपए पर आ जाए, छब्बीस लाख चल रहा है, आता है तो ठीक है, बाकी नहीं आता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, पैसा आपके हाथ में है। चौबीस लाख जब आता है तब आपको ओनली फॉर एक हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करना है। देखो पार्ट बनाना है, फिर जो पंद्रह सौ रुपये बचता है, बीस लाख जब बीटीसी आई तब उसमें से एक हज़ार रुपये डालना है, मतलब हो गया पूरा पूरा इन्वेस्टमेंट। पाँच सौ रुपये बचता है, जब बीटीसी अठारह लाख रुपये आता है तब वो पाँच सौ रुपये डालना है। अब ये रेंज में नहीं आएगा मुझे भी पता है, बट तो भी फ्रेंड्स फंड बचाना चाहिए। अब अट्ठारह लाख आ गया और हमारे पास फंड नहीं, तब हम देखेंगे थोड़ा फंड बचाया होता तो अच्छा रहता। ये हो गया इन्वेस्टमेंट कैसे करें, ये तो जिन जिन लोगों को जो भी कॉइन में लॉस हुआ है, अच्छा खासा फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कॉइन है, तो फंड बचा के रखना चाहिए और कम से कम होल्डिंग बना के रखना चाहिए। लॉस करने से, लॉस में सेल करने से आप नीचे से बाई भी नहीं कर पाओगे, आप घबरा जाओगे। यहाँ पर सेल कर दोगे और नीचे से बाई करने जाओगे तो वहाँ पर डरोगे, और नीचे आएगा और नीचे आएगा, फिर आपको ऊपर से ही बाई करना होगा। उससे अच्छा है कि आप होल्ड ही करो। नया इन्वेस्टर है जिसको नया इन्वेस्टमेंट करना है, अगले वीडियो में भी बताया था, इस वीडियो में भी बता रहा हूँ, उसको इस तरीके से इन्वेस्टमेंट करना है। जैसे कि दस हज़ार रुपये का कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहता है फॉर एग्जाम्पल, तो उनको करंट प्राइस पर पाँच हज़ार रुपये डाल देना है। पाँच हज़ार रुपये तो डालना ही चाहिए क्योंकि फिफ्टी परसेंट इन्वेस्ट कर लेना चाहिए इस, इस प्राइस पर। उसके बाद मैंने कहा है चौबीस लाख पर दो हज़ार डालना है। उसके बाद बीस लाख जब बीटीसी आ जाए दो हज़ार वहाँ डालना है, फिर अट्ठारह लाख या तो उससे नीचे चला जाए एक हज़ार रुपये वहाँ डालना है। इतने पार्ट बना लो, या तो उल्टा होता ही नहीं, आपने पाँच हज़ार डाल दिया और मार्केट यहाँ से हो गया बाउंस बैक, तो आप ऊपर भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो जब मार्केट में पॉजिटिविटी चलती हो तब की बात है, जब पॉजिटिव मार्केट चलता हो तब की बात है। नेक्स्ट अब देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर फैमिली का आंसर लेते एक पीडीएफ बना के हम यहाँ पर शेयर कर रहे हैं आप लोगों को। सबसे पहले मोहम्मद आरिफ जी का यहाँ पर क्वेरी है, सर जी टोकन कोकोज पर पैसे लगाए थे वो तो रिमूव कर दी, क्या कोकोज दोबारा वापस आएगी? देखो भाई Wazirx में आज कुछ प्रॉब्लम था, मतलब मैंने कल ही अनाउंसमेंट किया था कि आज ये जो प्रॉब्लम है दो से तीन घंटा रह सकता है, आप बाई सेल नहीं कर पाओगे, टोकन भी गायब हो सकते बट वो वापस मिल जाएगा और I think अब शो भी कर रहे होंगे। नेक्स्ट यहाँ पर साजिदा जी का क्वेरी है, अभी फिलहाल मैं सेल कर दूँ कि Wazirx 43 पर कुछ ही प्राइस। देखो भाई अपने पर डिपेंडेड है, बट लॉस में मेरे हिसाब से सेल नहीं करना चाहिए, अभी तो धीरे धीरे बाइंग करना चाहिए। मैं आपका सब्सक्राइबर हूँ, हसन जी ये कह रहे मैं आपका सब्सक्राइबर हूँ, बट कल एक भी वीडियो नहीं आया, नहीं तो मैं खरीदता।
तो देखो भाई, कल के दिन वीडियो नहीं आया, आप टेलीग्राम को ज्वाइन करके रखो, काफ़ी बार नोटिफिकेशन का इश्यू आ रहा है, लिंक नीचे प्रोवाइड किया है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा हम वीडियो अपलोड कर रहे हैं, वीडियोज़ अपलोड कर रहे हैं। नेक्स्ट यहाँ पर निशांत जी का क्वेरी, मार्केट और गिरेगा क्या सर? देखो भाई बिल्कुल गिर सकता है, क्योंकि ये जब तक यूक्रेन का प्रॉब्लम सोल्व नहीं होता तब तक मार्केट किसी भी हाल तक जा सकता है। मार्केट और नीचे जाएगा क्या सर? देखो भाई निशांत जी, किसी भी हाथ पर जा सकता है, तो आप फंड बचा के रखना, मैं तो इतना ही कहना चाहता हूँ। फिर भले हमें ऊपर से बाय करना पड़े, बट अभी जो सिचुएशन है मार्केट में, अभी ये तो नहीं कि किसी ने बैन लगाया, बैन लगाया वो तो दो तीन दिन में सही हो जाता है, ये तो वर्ल्ड वार हो रहा है। तो ध्यान दो कौन सा सिचुएशन अभी चल रहा है, क्या करे सर? राखी सिंह जी यहाँ पर ये क्वेरी कर रहे हैं कि क्या करे सर। देखो राखी सिंह जी, आप मेरे हिसाब से होल्डिंग बनाए रखे, बहुत लॉस हो रहा होगा, नया फंड है तो धीरे धीरे इन्वेस्टमेंट करते चले। पाँच हज़ार रुपये तो एक एक हज़ार जैसे जैसे नीचे आता रहे, एक एक हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करता रहे, धीरे धीरे झोली भी इस प्राइस में भी करना चाहिए, क्योंकि काफ़ी टाइम के बाद इतना डंप हमें देखने को मिला है, लॉस हो रहा है। ठीक है, कोई बात नहीं, वेट करो, अच्छा खासे टोकन है तो रिकवरी हो जाएगी। डब्ल्यू आर एक्स मार्च में फिफ्टी फाइव तक जाएगा कि भाई बताए, मैं 56.96 पर बाई किया है। जैसे ही ये जो युद्ध वगैरह कंप्लीट हो जाता है तो Wazirx सौ रुपये भी जा सकता है और नीचे देखा तो बीस रुपये भी आ सकता है, तो दोनों साइड ध्यान रखो। एक्स्ट्रा लिक्विडिटी जो कोविड के आ, समय आया था आ, मार्केट में, वो क्रिप्टो में गया था, अब वो लिक्विडिटी निकाल रहे हैं, स्मार्ट लोग काट दिए, अभी और नीचे आएगा अट्ठारह हज़ार डॉलर और बीस हज़ार डॉलर। देखो भाई आ सकता है बिल्कुल। संदीप राज जी आपका क्वेरी एकदम बेटर है। राजा जी ये कह रहे good job dear, please give more update, thank you. BTC चौबीस लाख आएगा। देखो भाई राजा जी आ सकता है बिल्कुल चौबीस लाख, नेक्स्ट टारगेट इसका ये है। अभी सपोर्ट रेजिस्टेंस काम ही नहीं करेंगे। क्या हो रहा है देखो भाई मार्केट में युद्ध होगा तो सभी मार्केट देखो, स्टॉक हो क्रिप्टो में, वो भी मार्केट आपको दिखाना चाहूंगा लास्ट में। सर Wazirx में सम कॉइन्स गायब हो गए, देखो अभी मेंटेनेंस में गया था इसलिए अभी I think वापस मिल गए होंगे। ब्रो टेलीग्राम में लिस्ट दे दो कॉइन का एक बार, देखो दूंगा, अभी वेट करो, मैं पोर्टफोलियो बना के देने वाला हूँ कि कैसे पोर्टफोलियो को क्रिएट करें। क्या सर आप बाय कर रहे हैं क्या? देखो बिल्कुल बाय कर रहे हैं, धीरे धीरे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। गाला ओकी और बहुत सारे कॉइन गायब है, तो Wazirx में शेड्यूल मेंटेनेंस है क्या, शेड्यूल फ्रॉड? देखो भाई मेंटेनेंस का कल ही अनाउंसमेंट किया था और वीडियो भी डाला था। आने वाले पंद्रह दिन तक रेट गिरते जाएगा, वर्ल्ड वार थ्री की पूरी संभावना है, भीषण युद्ध के आ, संकेत है। कोई भी क्रिप्टो को बाय मत करिए दस दिन मिनिमम। किसी का एक क्वेरी है अंसर संसार जी का, ठीक है आपकी बात भी सही है, जैसे कि अभी वेट करना चाहिए, जो शॉर्ट ट्रेडर है उसको तो वेट ही करना चाहिए, बट जो लॉन्ग टर्म के लिए कुछ करना चाहते हैं, अच्छे खासे टोकन फॉर एग्जांपल इथेरियम लेना चाहते हैं, एक जी इन्फिनिटी लेना चाहते हैं, एडा लेना चाहते हैं, डब्ल्यू आर एक्स लेना चाहते हैं, एस एल पी लेना चाहते हैं, तो ऐसे बहुत बड़े बड़े कॉइन जो पोल्का डॉट लेना चाहते हैं, वी चेन लेना चाहते हैं, तो और लॉन्ग टर्म उसका फंड रखना श्योर है। मान लो फॉर एग्जांपल पाँच साल, तो वो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, क्योंकि उसका तो रिकवरी हो जाएगा। ये जो प्रॉब्लम कभी कभी तीन तीन महीने भी चलता है, तो थोड़ा ध्यान दे के ट्रेड करना, शॉर्ट टर्म में किसी से पैसे लेके ऐसा फंड इसमें मत डालना।
देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने गोल्ड को ओपन किया हुआ है। गोल्ड का price fifty three thousand two hundred rupees Indian rupees चल रहा है। ये देखो इसका छलांग कितनी बड़ी तरीके से हाइप लगा है। क्रूड ऑयल हो गया, उसमें भी ऐसा ही हुआ है। और यहाँ पर आप गोल्ड को भी देख पा रहे हो, इसमें भी ऐसा ही हुआ है। एक बहुत बड़ा जंप आपको देखने को मिल रहा है। अब ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि लोग पैसा निकाल के गोल्ड में इन्वेस्टमेंट किया, या तो आने वाले टाइम में महंगाई बहुत बढ़ने वाली है, जैसे कि पेट्रोल एंड डीजल की प्राइस भी। आई I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। बाकी मिलते हैं नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।